क्या ये संभव है कि एक नारमल इंसान ऐसे सुपर्पावर्स को प्रापट कर सकें अगर हा तो कैसे आपने बोड़ी के साथ चक्रों के बारे में तो सुना ही होगा पर क्या आपको पता है कि दूसरे वी ऐसे साथ चकर हैं जो कुछ body के अंदर तो कुछ body के बाहर होते हैं जो advanced level के meditator होते हैं वही लोग इसको प्राप्त कर पाते हैं हमने जो साथ चक्रों के बारे में अब तक सुना है वो normal yoga guru द्वारा public platform पर publish किये गए हैं पर ये जो साथ चक्र हैं जिनके बारे में हम बात करने वाले हैं वो ज्यादा तर public चर्चा में नहीं होते हैं तो आज हम उन्ही साथ चक्रों में से कुछ चक्रों के बारे में बात करेंगे कि वो कहां होते हैं और उन्हें कैसे activate करते हैं वैसे तो हमारी body में कुल 114 चक्र होते हैं पर कुछ चक्र जो सरीर के अंदर होते हैं वो already activate होते हैं या फिर कुछ चक्रों को जगाना पड़ता है पर ये जो 7 चक्र हैं उनमें से 6 चक्र सरीर के बाहर होते हैं और एक चक्र पैर के नीचे वाले भाग में होता है पाव के नीचे बीच वाली जगह सेंसिटीव होती है इस सेंसिटीव वाली जगह में सेंटर वाले भाग में एक चक्र होता है जिसे अर्थ स्टार चक्र कहते हैं वैसे तो दोनों पैर में चक्र होते हैं पर पुरिस में lift और इस्ट्री में right pair में ज़्यादा तर activate होता है सहिस्तार्थ के ऊपर वाले चक्र है Soul Star चक्र, Stealer Gateway चक्र, Divine Gateway चक्र, Universal Gateway चक्र, Cosmic Gateway चक्र, Transcendent Gateway चक्र आज हम दो चक्रों के बारे में बात करने वाले हैं Earth Star चक्र और Soul Star चक्र सबसे पहले बात करते हैं Earth Star चक्र के बारे में ये पूरा ब्रह्माइंड पंच भोत्ततों से बना हुआ है और पंच भोत्ततों अलग-अलग उर्जा से बने हुए हैं ये अलग-अलग उर्जाएं हमारी आसपास ही होती हैं पर हम उन्हें अनुभव नहीं कर पाते हैं इस चक्र का बस यही काम होता है कि धर्टी की उर्जा को हमारे शरीर में चक्र के माध्यम से दाखिल करना आपने कभी अनुभव किया होगा कि अगर हम खुले पाउं गार्डियन में या समुद्र किनारे चले तो अलग से उर्जा का एक फिस अनुभव हमें होता है और धीरे धीरे हमें नेचर की सुगंद और थोड़े समय के बाद थोड़ा तक केश्ट भी हमें महसूस होता है धर्टी की उर्जा पाउं के चक्र अर्थ स्टार से एंटर होती है और वो धीरे धीरे ऊपर की ओर उठती है उर्जा जैसे मूला धा चक्र में प्रवेश करती है वैसे ही हमें सुगंद का अनुभव होता है और उपर उठने पर हमें फुल्फिल्मंट का अनुभव होता है क्योंकि उर्जा स्वादिष्ठान और मड़ीपूर चक्रों में केंद्रित होती है अगर हम और नेचर से कनेक्ट रहें तो हार्ट के पास एक ठंड़क सी मस्तूस होती है धर्टी की उर्जा अगर और उपर उठे तो एक सांतिक अनवह होगा हम ज़्यादा क्लियर देख सकेंगे तब समझें के विशुद और आग्या चक्र में उर्जा का प्रविश हो गया है अर्थ इस्टार चक्र से धर्टी की उर्जा हमारे शरीर में अनवह की जा सकती है और इसको जागरत करने के बहुत सारे फाइदे हैं जैसे कि वातावरन की भईश्वारी करना धर्टी के अंदर के तक्तों को अनुभो करना आपके शरीर को निरोगी बनाना कुद्रत के प्रति जागरत करना और धर्टी के औरा के साथ कनेक्ट होना आपने देखा होगा कि हिंदू धर्व में जब भगवान शिव जागरत वस्था में होते हैं तब उनका एक पर धर्टी के साथ कनेक्ट होता है सामानता जब आप देखेंगे कि इस पिक्चर में कभी लेफ्ट पर नीचे होता है कभी राइट पर नीचे होता है और इन दोनों को balance करने के लिए दोनों पैर नीचे रखे जाते हैं भगवान शी एक अर्ध नारीश्वर इस्वर हैं इसलिए वो दोनों पैर नीचे रख सकते हैं अब बात करते हैं कि अर्ध स्टार चक्र को जागरित कैसे करें इसे जागरित करने के बहुत सारे तरीके हैं जैसे कि नेचर के साथ कनेक्ट होना, गेली मिट्टी में पाउं रखना या फिर खुले पाउं जमील में चलना जैसे सन्यासी चलते हैं पर हम आपको सबसे सरल बिदी बताएंगे पहले वो जो आपको सही लगे मेडिकेशन मुद्रा में बैट जाएं उसके बाद अपने पाउं के पास एक दिया जलाएं ध्यान रखें कि दिया वहीं पाउं के पास होना चाहिए जिसे आप एक्टिवेट करना चाहते हैं फिर थोड़ी देर सांसों पर ध्यान दीजिए और फिर थोड़ी देर बाद पाउं की संबेदन सील सपाटी पर ले जाएं आपको दिये की गर्माहट थोड़ी सी महसूस होगी अपना ध्यान बस वहीं पर बनाई रखें थोड़ी देर बाद आपको अनुभव होगा कि दिये की आपकी इनरजी आपके पाउं के माध्यम से आपके शरीर में दाखिल हो रही है और पाउं के बीच में जहां पर अर्थिस्टार चक्र है वहां पर धीरे धीरे कोई सूई की नोग चुब रही होगी वैसा अनुभव आपको होने लगेगा बस इसे 45 दिनों तक लगातार करें 45 दिनों तक लगातार होने के बाद आपके विचारों और अनुभवों में बदलाव आने लगेंगे तब समझ जाये कि अर्थिस्टार चक्र अक्टिवेट हो चुका है और उनका जो भी प्रभाव हो रहा है वो आपको अनुभव होने लगेगा अब बात करते हैं सोल स्टार चकर के बारे में माना जाता है कि सोल स्टार चकर क्राउन चकर के ऊपर 6 या तो फिर 8 इंच ऊपर रहता है इसे सोल सिटिंग चकर भी बोलते हैं जहां पर हमारी आत्मा बैढ़ती है इस चक्र के बारे में ज्यादा दर public platform में नहीं बताया जाता क्योंकि ये चक्र इतनी सिद्धी आपको दे सकता है कि आप इस दुनिया में super human बन सकते हैं पर साथ में dangerous भी उतना ही होता है जो बात वीडियो के end में हम आपको बताएंगे सबसे पहले बात करेंगे इसके powers के बारे में पहला spiritual connection soul star चक्र activate होने से higher device dimension activate हो जाता है और उसके साथ हमेशा एक connection बना रहता है उदारन के तोर पर समझे कि आप जो भी इश्वर को मानते हैं या फिर कोई भी देवी देवता को तो फिर उसका अंस सरूप आपको महसूस होने लगेगा अगर कोई अलाह को मानता है तो उसे अलाह महसूस होंगे अगर कोई शिव को मानता है तो उसे शिव महसूस होंगे रामकिश्व परामंस को भी कुछ ऐसा ही हनुभव हुआ था उनका देवी काली के साथ connection बन गया था दूसरी चीज है उचतर चेतना, हमारे सरीर के अंदर एक चेतना होती है, जिसके कई सारे नाम है, कोई उसे आत्मा बोलता है, तो कोई उसे जीव बोलता है, कोई उसे भगवान बोलता है, उदाहरण के तोर पर चेतना को समझने के लिए, तो समझे कि कोई एक मशीन है, जब liken के अंदर एक शेतना को समझे। तो आपको क्राउंच चकर की ऊपर एख़ोड़ा सा सूश्म स्रीड दिखेगा। और ही आप मन में जो भी बिचार चलेंगे, उनमें से कई सारे बिचार उसी चक्र से आएंगे। जो बिचार बहुत उंचतंघर होंगे। जैसे किछी उच्च आत्मा द्वारा बोले गए हों आप की सोचने की क्वाइल की एतनी मस्बूत हो जाएगी जैसे आप को सोचेंगे सब अलग नजरिये से सोचेंगे क्योंकि वह विचार आपके खुद के नहीं होंगे बस यही होगा connection में इस्वर का कोई voice नहीं होता या फिर इस्वर की कोई आतार नहीं होता आप जो भी मन में प्रस्न करेंगे उसका जवाब आपको विचारों द्वारा को मिल जाएगा तीसरी चीज है clear winds आपने करी बार सुना होगा हर एक चीज का एक औरा होता है इस दुनिया में एक आत्मा घुमती है यह सभी चीजें ऐसी होती है कि सभी लोगों को नहीं दिखती है या फिर आपने महा भारत में भी देखा होगा कि अर्जुन को भगवान का विराज की रूप जब देखना था तब वे अपनी नार्मल आखों से नहीं देख पा रहे थे इसलिए भगवान क्रिष्ण ने अर्जुन को दिब द्रश्टी प्रदान करी थी अब इसे अगर योगिक साइंस की नचर से देखें तो हाँ ये संभव है कि अगर आपके पास ये सिद्धी हो तो किसी और इनसान के अंदर ये सक्ति टांसपर कर सकते हैं कुछ छण के लिए जैसे गुरु अपने सेश्य को सक्ति पात देकर करते हैं जब मानुई शरीर में दिब द्रश्टी जागरत हो जाती है तब हम दिब आत्मा भी देख सकते हैं सभी इनसान के अवरा को देख सकते हैं और हम देख कर निर्णय ले सकते हैं कि उस इनसान की नियती क्या है क्लियर वायन्स एक अध्यात्मिक और पहला बोलिक लॉजिकल गुन है इसमें एक ब्यक्ति के दूसरी की बातों को सुनने देखने महसूस करने की छमता होती है जो उनके साधारान इंद्रियों से बाहर होती है यह एक अध्बुत और असाभाविक छमता होती है जिसमें ब्यक्ति दूसरे की मन की भावना अभिप्रेद या फिर गतिविदियों को जान सकता है अब चौती चीज है क्लेर ओडियन्स जब सोल स्टार चकर एक्टिवेट हो जाता है तब हमारे कानों की सुनने की सेंसिटिव विटी एक्टिव हो जाती है और हम ऐसे ध्वनी को सुन सकते हैं कि कोई नार्मल इंसान उसे नहीं सुन पाता जनरली हमारे सुनने की प्रिक्वेंसी 20,000 हर्स तक होती है उनके उपर और नेचे की प्रिक्वेंसी हम नहीं सुन पाते वैसे ही कैपसिटी हमें इस पर्स करने की अनुभव की होती है जब किसी का हैवी एक्सिजेंट हो जाता है तो कुछ छड़ों के लिए वो पेन हमें महसूस नहीं होता कुछ देर के बाद वो पेन हमें महसूस होने लगता है क्योंकि शुरुआत में वो पेन संस्टिविटी और डेसिबल हाई होती है जो हम अनुभव नहीं कर पाते हैं और थोड़ी देर में पेन की संस्टिविटी कम होती है और वो हमारे महसूस करने की छमता में आ जाता है और तब हम पेन का अनुभव होता है सेम उसी तरह सुनने में भी होता है क्लेर ओडियंस एक्टिव होने से हमारे शरीर के अंदर की आवाजे भी सुनाई देने लगती है जैसे मंदिर के घंटिया ओन की ध्वनिया तता शरीर में हो रहे बदलाव की आवाज हमारे कान के अंदर पहुंच जाती है हमारे कान के अंदर तीन पार्ट होते हैं जैसे आउटर इयर, मिडल इयर और इनर इयर उसमें middle ear का काम इन दोनों ear की frequency की information को collect करना और brain में transfer करना जैसे हमें अंदर की आवाजे सुनाई देती हैं वैसे ही हमें बाहर की और बहुत दूर की भी आवाजे सुनाई देती हैं पर उसके लिए कानों का ध्यान भी सीखना पड़ता है कानों की meditation को ध्वनी अनुक्रिया बोलते हैं कोई हमारे आसपास या फिर बहुत नजदीक शोर मचा रहा है और हम उसे बहुत दूर बच रहे किसी music को सुनना चाहते हैं तो इस meditation से कर सकते हैं पास पास को सोर बिलकुल जीरो हो जाता है और दूर बज रही ध्वनी की आवाज पड़ जाती है अंग्रेजी में एक book है The Secret to Hill इस book में writer ने बताया है कि उसे कुछ accident की वज़े से ब्रह्माइड की आवाजे सुनाई दे रही थी जैसे दो ग्रहों या फिर दो उलका के बीच में टकराने की आवाज या सूर में हो रहे फेर फार हमारे ब्रहमाज पुराण में रिशी मुनियों ने उपस्थित ग्रह सूर और उसकी गत्विदी के बारे में बताया है उसके पीचे का कारण भी बस यही था कि वो लोग इस प्रत्विव पर रहकर ही ग्रह की चीज़ें अनुभो कर लिया करते थे अगर कोई गरम चीज़ है जैसे गरम लोहा और हमारा शरी ठंडा है अगर हम कुछ लोहे पर अपना हाथ या फिर पाउं भी रखें तो हमारा शरीर उसकी उसमा को हमारे शरीर में आपजर्व कर लेता है जैसे कि Heat Exchange मेठτε्ट, जैसे कि हिमाले की खेंड में और ताप्मान स्टून से नीचे हो, और स्वी के सामने हाथ करें और स्वी की उर्जा को अपज़र करें, तो हमारे सरीर में उसब तर प्रमार की गर्मी पैदा हो सकती हैं, जैसे बरफीले तापमान में शरीर में पसीना बन जाए, सायद एक करण हो सकता है, हिमाले में योगी बिना कपड़ों के भी रह सकते हैं। आटो बायोग्राफी आफ योगेत बुक में बताया गया है कि कुलकाता के एक गुरू थे, जो हाथ से या फिर सरीर के किसी भी भाग से एक सुगंद बना सकते थे। उर्जा का एक अंसमात्र अनुभो कर पाएंगे। दूसरी चीज है उर्जा और वाइब्रेशन। अगर उर्जा अनुभो की बात करें तो आटो बायोग्राफी आप योगी बुक में एक किस्सा बताया जाता है। पूरे ब्रेन पर फोकस करें और ध्यान रखें। कोई भी छोटा सा अनुभट छूटना नहीं चाहिए। अपने विचारों को बंद कर दीजिये। और अपना पूरा फोकस ब्रेन पर रखें। अब धीरे धीरे गोल गोल घूमें। और बहुत ही ध्यान पूरवक महसूस क वो उर्जा किसी भी प्रकार की हो सकती है, सायब किसी मूर्थी से या किसी पदार्थ से निकल रही हो, अगर उस उर्जा की दिशा में आप आगे बढ़ेंगे तो अंत में उसका एक सोर्स मिलेगा, जैसे कि कोई मूर्थी या फिर पदार्थ, और फिर उस मूर्थी के सामने आँक बंद करके ध्यान करने से आपको एक vibration महसूस हो सकती है। अक्सर आपने देखा होगा जो बड़े-बड़े मंदिर होते हैं वहाँ पर अक्सर ऐसी उर्जा और vibration महसूस होती है। पर कभी कबार ऐसे उर्जा हमें बूज गंश दे जाती है। पुराने समय में राजा महराजा सास्त की मदद से एक ऐसे मंदिर का निर्मार करते थे कि वहाँ हमेशा एक पूर्जा का प्रवाह निकलता रहे। अगर कैलास गए हैं कभी तो ये बात आप अच्छी तरह से महसूस कर पाएंगे। अब छटमी एबेल्टी है तैली पैथी जब भगवान शिव ने सबतरिशी को ग्यान दिया था तब बिना बोले मौन रहकर दिया था। आज के जमाने में हम सोचे के तो लगेगा कि ये कैसे संभव हो सकता है। पर यह संभव है। उसके लिए आपका उंदा प्रमार का योगी होना बहुत जिरूरी है। जब भगवान शिव इस धर्ती पर आये तब वो ध्यान पर बैठे और नगर में से काफी लोगों की भीर्ट जमा होई। सभी लोगों को लगा ये योगी कोई चमतकार करेंगे। पर शिव ने ऐसा कुछ भी नहीं किया और वो इस्थिर बैठे रहे। धीरे धीरे वहां से लोग उठकर चलने लगें। काफी दिन बीट गए जो हजारों की भीर्टी अब वहां पर कुछ किने चुने लोग ही बचे थे। और कुछ महीने के बीतने के बाद सिर्फ साथ लोग बचे गए। जो शिव के सामने बैठे हुए थे वह भी मौन थे और शिव भी मौन फिर भी कहा जाता है कि सिर्फ ने सबतर्सियों को महायोगी बनने की सिछा दे थी। अब एक बात समझें कि हमारे हिंदू धर में जो भी कथा बताई गई है वो कथा कोई मनोरंजन के लिए नहीं बताई गई है। अगर हम योगिक परस्पेक्टिव से देखें तो हर एक हमें कुछ ना कुछ लाजिक बताती हैं। उदारान के तोर पर समझें तो रामायर में हनुमान जी ने अपने सरीर को सूस बनाया था। तो यह कथा को अगर हम योगिक परस्पेक्टिव से देखें तो आपने सुना होगा हमारे सरीर के चेतना के साथ इस्तर होते हैं। उन तो यह संभव है कि रामायर में हनुमान जी अपना सूस्म सरीर निकाल कर यात्रा करी हो। इस जगत विज्ञान लाजिक को मानता है पर कुछ लाजिक इतने एडवांस लेवल के होते हैं जिने मौजन साइंस वाबित नहीं कर सकता। और उसके लिए योगिक साइंस की से भगवान सिव और सब्तृषियों ने मनहीं मन कनेक्शन बनाया और सब्तृषियों योगि से महायोगि बन लिया। टेली पैथी की अबिल्टी हर किसी के लिए अलग-अलग हो सकती है। जैसे की विचारों का आदान प्रदान करना का अगर कोई अगोरी हो तो वो इसके उपियोग वसी करण के लिए कर सकता है। अंत में कथा में ये भी कहा जाता है कि शिवने सब्तिरिसियों को जो भी जिखाया था वो गुरू दिच्छा में वापस मांग लिया। और सब्तिरिसी उसे वापस देकर रोने लगे। अगर इस कथा को योगिक पर्स्पेक्टी से देखें तो समझे कि जब कोई गुरू अपने सिश्च को सकती पात देता है तब वो सिश्च को सकती पात का अनुवव छणभर के लिए ही करा पाता है। थोड़ी देर बाद अपना गूधा आग्यां चक्र से हटा लेता है और सिश्च रोने लता है क्योंकि वो माया का अनुवव फिर से करने लगता है। आपने महसूस किया होगा कि जब कोई ये निर्ने लेने वाले होते हैं तब उसमें आपकी सहमती नहीं होती है। और अंत में वो निर्ने आपको सही लगता है। उदारण के तौर पर समझें तो जैसे कि हमारे फ्रेंज सरकल कहीं बाहर जाने की बात करते हैं पर हमारे उसमें सहमती नहीं होती। और तब लगता है कि अच्छा हुआ कि हम वहां नहीं गये। जैसे हम कुछ छणों का अनुभव कभी कबार कर रहेते हैं सास्त्र में एक स्लोक है आत्मनं तेहत्त विश्वास्यत। इसका मतलब यह है कि अपनी चेतना पर विश्वास करो। चेतना हमेशा तुम्हें आनंद ही देगी। क्योंकि मानवी चेतना इस्वर का रूप है और इस्वर कभी दुख नहीं देते। यह चेतना ही है जो हमारे साथ कम्यूनिकेज करती है और हमारे विचारों के माध्यम से हमें रास्ता दिखाती है। अभी के जमाने में एक ट्येंड चल रहा है asta अगर मनवी चेतना बोल रही है इस काम को मत करो तो फिर मत करो उस काम को संवान करो। मनुष में मनुष चेतना से बड़ी कोई ताकत नहीं होती अगर चेतना की नहीं सुनोगे और never give up वाली थेोरी के साथ पकड़ के मानुवी चेतना को अजर बना दोगे तो फिर हमेशा ultimate result मिलेंगे पिरे ग्रेनेशन ability बस यही है कि जब तुम उसके सुनने लगते हो तब वो ज़्यादा प्रभावशाली हो जाती है और तुम्हें निर्णे लेने में हर पल मजदगार करती है और इसके जागरत करने के दो तरीके हैं एक है सोल स्टार्ट चकर पर medication करना और दूसरा है इसका मतलब है अपनी चेतना का सम्मान करो जुक जाओ उसके सामने क्योंकि इस दुनिया में human consciousness से बड़ी कोई ताकत नहीं होती अब सात्वी ability है mediumship यूवक नो हरारी की एक बुक है sapience इस बुक में बताया गया है कि जो सबसे पहले साधरार मानों थे या फिर आदिमानों थे उसे ये नहीं पता होता था कि सोचा कैसे जाता है और सोचते समय ध्यान कहां लगाया जाता है इसलिए वो सोचते समय स्वादिष्ठान चक्र पर ध्यान करते थे जो एक जननेनरी के उपर होता है जो स्वाभाविक रोब से इस समय काम ही यही था कि जनसंख्या को बढ़ावा करें और सिल्फ डेवलप्मेंट या फिर सेटी डेवलप्मेंट के बारे में ना सूचें अब स्वादिष्ठान चक्र का काम ही यही है कि हमारे बिचारों को बैलेंस करें अगर हम किसी प्रियुपात के साथ लांग ड्रावी पर जा रहे हैं तो हम मन से कापी जादा प्रसंद होंगे उस समय ऐसा लगेगा कि सब अच्छा है और सब कुछ अच्छा ही हो रहा है अगर उसी समय कोई सामने आ जाता है और एक्सिडेंट होने से बच जाता है तभी उसी समय ना भी की नेचे कुछ करबड़ी सी होगी जैसे रोलर कोस्टर में होती है और हम पाजिटिव सोचना बंद कर देते हैं थोड़ी देर के लिए बस स्वाजिश्ठान चकर का काम वही है जो हमारे विचारों को बैलेंस करता है अगर आप कुछ बहुत ही पॉजिटिव सोचने लगते हो तो वह कुछ निगेटिव विचारों को हमारे मस्तिस्थ में दाखिल करेगा जिसके प्रभाव से आप कुछ बैलेंस अनुभो करेंगे और दोनों बाजों से विचार करने पर मजबूर हो जाएंगे अब जो बुक पर मादिमानों मेंशन किये गए हैं उन्हें ये पता नहीं होता था कि कुछ विचार करते समय आग्यां चक्र पर ध्यान दिया जाता है वो ज़्यादा तर स्वाधिस्ठान चक्र पर ध्यान करके सोंचते थे और हमेशा निगेटिव रिजल्ट ही पाते थे अगर इसका प्रमार देखें तो एंसेंट सिविलाय जैसा में कुछ ऐसे मूर्तियों का निर्मार किया हुआ है तो देखने में कापी नकारात्मक और जराने दिखाई देती हैं बस उसके पीछे का कारण यही है कि मूर्ति बनाने वाले स्वाधिस्ठान चक्र से सोंचते थे और अपनी नकारात्मक मूर्ति के माध्यम से दिखाते थे जिसे कुछ लोग अभी राच्छास, दानों या असुर बोलते हैं अब देखिए अलग-अलग चक्र के गुण होते हैं अगर हम आग्या चक्र पर ध्यान करें और सोंचे तो हमें अधिसे लॉजिकल विचार आएंगे अगर हम गले बर ध्यान करें यानि की विशुद्धि चक्र तो हमें शांती का विचार ही आएंगे अगर हम सक्स के विचार करते हैं तो हमारा ध्यान चला जाएगा मूलाधार में ऐसे ही 114 चक्र होते हैं और मनुस्य विचारों के शेरी भी 114 ही होती है मनों से इन 114 शेर्णी के बाहर की शेर्णी की बिचारों के बारे में सोच ही नहीं सकता मेडियम सीवबिल्टी बस यही है कि अगर आपका ध्यान सोल, स्टार चक्र और आसपास की पंखोडियों पर होगा तब आप सोचेंगे और अनुभव करेंगे कि आप किसी और चेतना से बात कर पा रहे हैं आप बात करते समय अनुभव करेंगे कि मन के अंदर आ रही आवाज और सामने से आ रही जवाब की आवाज आपकी ही होगी जैसे हमने पीछे बताया कि इस्वर की और कोई आत्मा की आवाज नहीं होती या फिर उनका कोई शेप नहीं होता मेडियम से बैल्टी आपको उचतम आत्मा के साथ बात चीत करने की सिध्धी प्रदान करती है जो आपके मन के बिचारों के अंदर अनुभव होती है अब आठमी और आखरी सिध्धी है साइकोगनिसिस अगर आपने 2018 में नेटप्लिक्स पर आई कोरियन मूवी साइकोगनिस देखी है तो आप इससे अच्छे से समझ पाएंगे ये एक ऐसी एबिल्टी है जो बहुत कम ही लोगों को प्राप्त होती है और जिसको भी प्राप्त होती है वो इस दुनिया के स्थाने से चला जाता है जैसे कि साथ चिरंजीवी 1949 में रसिया ने केरलियन पोर्टोग्राफी तकनीक का विश्कार किया इसमें ये साबित होता था कि इस ब्रामाज में हर एक पदार्थ का अपना एक औरा होता है जो उसके आसवास के हर एक पदार्थ पर प्रभावित होता है आपने एक बात अन्भो की होगी अगर आप कोई काम कर रहे हो और आपके पास कोई प्रभाव शाली ब्यक्ति खड़ा भी हो जाए तो कुछ बोले भी नहीं तो भी आपके काम करने की गद्वधी पर बदलाव आएगा और आपके उपर उनका प्रभाव पड़ेगा बस इसके पीछे का तरक यही है कि उनका औरा यानी की प्रभाव वो आपको औरा के उपर लागू होता है औरा के बहुत सारे प्रकार हैं जैसे कि Magnetic Field, Gravitational Field, Mechanical Field, Thermal Field, Chemical Energy Field, Radiant Field, Nuclear Field, Potential Field, Kinetic Field, Sound Field अगर हर एक Field के बारे में बात करें तो यह वीडियो बहुत लंबा चलेगा इसलिए बात करते हैं में टॉपिक के उपर पुदारान के तोर पर समझें तो प्रत्वी सूर के Magnetic Field के प्रभाव से परभ्रमण करती है अगर दो Magnetic Field एक दूसरे के साथ Connect हो जाएं और उनमें से प्रभाव साली या फिर भल साली Magnetic Field है वो दूसरे Magnetic Field के परमाड़ियों को कंट्रोल कर सकता है और उनको अपने इच्छा के अंसार हिला भी सकता है आपने हिंदू धरों पर बनी कुछ सिडीज में देखा होगा कि उस समय के राच्छस भी बिना चुए चीज़ों को हिला सकते थे और उसे अपने मन से कंट्रोल कर सकते थे अगर देखा जाए तो उस समय के राच्छस भी हमारे से भी ज़्यादा सकतिसाली और सिडी प्राप्त करने वाले रहे होंगे पर उन्होंने अपनी सकती का प्रयोग अपने फायदे के लिए किया इसलिए वो राच्छस कहलाए और कुछ लोग इस सिडी का प्रयोग अपने अच्छे काम के लिए किया और वो भगवान कहलाए जैसे वीपन्स आर्मी के पास भी होते हैं और आतंकवादी के पास भी होते हैं और उप्योग अलग-अलग होता है मीडियम सिपरबईटे के बहुत सारे फायदे हैं जैसे कि किसी चीज को बिना चुए कंट्रोल करना स्वीट के साथ यात्रा करना तत्वा माता वरान के साथ तालमेल बना कर सफर करना अब जानते हैं कि ये सिद्धी प्राप्त कैसे होती है पुराने समय में सिस इसे गुरू के निर्देश आनुसार प्रयोग करते थे और हम भी वही सज़िस्ट करना चाहेंगे ये सिद्धि सुनने में जितनी अच्छी लगती है उतनी ही कीमत चुखाने पड़ती है इसे प्राप्त करने में कृपिया इसे गुरू के निर्देश की विने अपलाई न करें सबसे पहले स्विस्ट एक मजिटेशन मुद्रा में बैठता है कि चारोत बाजू और एक गुरू और एक अन्याई होते हैं तो ध्यान के समय मंत्र और उचार और स्लोप का काम करते हैं इसके पीछे का कारान बस यही है कि उधारान के तोर पर समझें तो अगर हम किसी गहरे समुद्र में जुक्की मारते हैं और अगर हम बहुत ही गहरे चले जाते हैं वापस आने के लिए एक रस्सी का बांधना बहुत जिरूरी होता है जो रस्सी ऊपर सपाटी पर चल रही में बोच पर हो जब भी ऐसी कोई इमर्जेंशी सिच्वेशन आ पड़े तो रस्सी के सहारे उस गहरे समुद्र से बाहर निकल सके और अपने प्राणों को बचा सके शिच्ष अपनी साधारान ध्यान के मुद्रा में बैट कर ध्यान की इस्ती में दाखिल होता है और दाखिल होने के बाद वो अपने मूलाधार चकर पर ध्यान करेगा और मूलाधार चक्र को जागरत करने का मंत्र भी उच्चारंग करेगा साथ साथ आसपास गुरू और उन्याई बैटे हैं वो गुरू के निर्देश के अंसार मंत्र उच्चारंग करें अब मूलाधार में इतनी सांस भरी जाती है पूरी बॉच नेचे की और वाइबरेट करने लगती है मूलाधार से उर्जा फटकर बाहर आ जाती है इसे कुछ उदारान से समझें कि कोई गुबारा है इसे गुबारे के अंदर हवा भरी हुई है अगर उसमें से हवा बाहर निकाल लें तो दो रास्ते हैं या तो उसे कोई नुकीली चीज लगा कर फोड़ दो या पिर उसमें और ज्यादा हवा भरो इतनी हवा भरो भी गुबारा फट जाये और अंदर की सब हवा बाहर को फैंक दे बस कुछ ऐसा ही होता है मूलाधार चक्र में हमारी शरीर की सारी उर्जा जैसे कुंजलेनी सकती बोलते हैं वो मूलाधार के अंदर स्थापित होती है पर इसे हम सुच उभा कर बाहर तो नहीं निकाल सकते क्योंकि ये सभी चक्र बिद्दूत उर्जा से बने हुए होते हैं जो बिचार निर्देश की अंसार काम करते हैं इसलिए इसके अंदर हमें इतनी हवा भरने पड़ती है कि इसकी छमता ही पूरी हो जाएं उसे इस्टोर करने की और गुबारा सब उर्जा बाहर निकाल जाएं और ये काम अकेले सिसे से नहीं हो सकता इसलिए चारो तरफ एक वर्दुलाकार गुरू के साथ सभी मूला धर मंत्र का उच्चारान करते हैं उनके बाद जो होता है वो बहुत गंभीर ध्यान होता है इस ध्यान के साथ शिस आँख नहीं कोल सकता बहुत ही निगेटिव आवाजे सुनाई देती हैं बहुत ही डरावना अनुबव हो सकता है तब शिस आँख ना खोले इसलिए स्वादिष्ठान को सांत करने के लिए गुरू को और उनके अन्याई स्वादिष्ठान मंत्र का उच्चरान करेंगे पतंजली योग सुत्र के अन्सार अगर स्वादिष्ठान चक्र की उर्जा को नियंत्रित करना है तो उस उर्जा को सीकार करें और दिल में एक प्यार की जियोती जगाएं और उसे प्यार से देखें अब उर्जा उपर उठेगी मरीपूर चक्र में अगर हमारा पेट खाली है तो समस्चा नहीं है अगर पेट खाली ना हुआ तो मरीपूर सरीर से मल मूत्र भी निकाल सकता है जब उर्जा उपर आएगी तब अनाहत चक्र में इस्थित होगी अगर आपको अनाहत चक्र का एक्टम सही स्थान जानना है तो गूगल केजिए थामेसिस ग्लैंड की लोकेशन जब उर्जा अनाहत में इस्थित होगी तब ऐसा अनवो होगा कि जैसे हमारी चाती सक्टी से फूल गई हो और तिसी को ऐसा भी अनवो हो सकता है कि चाती फटके उर्जा बाहर निकल जाए जैसे रामायर में हरुमान जी ने छाती फार कर कैसे भगवान दिखाए थे बस उसके पीछे का योगिक परस्पक्टिव यही है कि जैसे अंदर की उर्जा आप कोई भी नाम दे सकते हैं कोई राम कहता है या कोई शिव कहता है कोई उसको अलाह कहता है अगर उस अर्जा को नियंतर किया जाए तो यह उर्जा आगे जाएगी विसुद्धी चक्र में इसमें भी प्रक्रिया वही होती है स्वांस भरो मंत्र उचार और बाहरी मंत्र उचार का आपने शरीर पर पभाव पढ़ने दो क्योंकि हमारा पूरा सरीर भी कान की तरह सुनता है स्वांस देकर चक्र को शांत किया जाता है और उसे वाइब्रेट किया जाता है Vibration के दोरान कुछ चीजे महसूस हो सकती है जैसे कि मुह में से वीर बाहर आ जाना और पूरा मस्तिस्क Vibrate होना अपना स्वांस अंदर लेते समय और बाहर लेते समय हम का उच्चारान करना है और ये योगिक प्रक्रिया हमने खुद प्रयोग की हुई है और सास्त्र से भी कुछ जानकारी प्रमार के तोर पर ली है आगे गुरु मंदर को सुनते जाना है और अंत में इतनी शांती का उनभव हो सकता है कि आपने पूरे जीवन में कभी महसूस की न हो हिंदू धर्म में भगवान शीव की एक प्रतिमा है जिसे इलकंट महादेव बोलते हैं इसके पीछे का योगिक साइंस वही है जो नीले रंग गले पर दिखाया जाता है वह बहुत ही ठंडा और बहुत ही उम्दा शांदी का प्रतीक है अब यहाँ पर सिस्ट के पास दो विकल्क होते हैं अगर वो डर गया तो ध्यान से बाहर भी आ सकता है या पिर आखे बंद करके आगे भी जा सकता है क्योंकि हर कोई इस अनवो को जेल नहीं बाता है इसलिए ही यह प्रक्रिया पब्लिक प्लेट फार्म पर नहीं मिलती पब्लिक प्लेट फार्म पर ज्यादा दर व्यापार के दृष्ति से ही सब सिखाया जाता है कुछ ही गिनेचुने इस्वित्ती सास्त्र हैं जैसे कि हट्ध यह प्रदीपिगा जो समाधी से भी उपर के चक्र के बारे में बोलती है पर उसमें भी इतना डिटेल्स में नहीं बताया जाता है अब अगर आगे जाए तो शांतिय के अनुभों के बाद उर्जा स्थापित होगी अजना चक्र में जैसे आगे हमने बताया कि कान के तीन भाग होते हैं बाह, आंतरीक और मध्य इसी तरह आग्याँ चक्र के भी तीन भाग है जो भागवत कीता में स्थीकर शो को अर्जन को बताया था कि अगर बाहर के दुनिया के बारे में समझना है तो अपने नाग की टोक पर ध्यान दो अगर आंतरिक दुनिया के बारे में समझना है तो आखों के बीच में अंदर वाले भाग में ध्यान दो स्वामी विवेकानन ने एपनी पूरी जिन्द की नाक की टोक वाली भाग नहीं ध्यान दिया और वो उसके आगे कभी बढ़ नहीं पाए आएकलीश्ट स्वामी विवेकानन समाधी को भी प्राप्त नहीं हुए समाधी के आगे महा समाधी और दूसरे अनुभों की बात करें तो बहुत दूर है भगवान शीकष्न एक गुरु है और हमें गुरु हमेशा रास्ता दिखाता है चलना हमको ही पढ़ता है जैसे एक आंतरिक आग्या चक्र पर ध्यान करते हैं धीरे धीरे हमारा ध्यान चला जाता है पिनाल ग्लैंड के उपर और समय आप अपनी उर्जा को देख सकेंगे और उर्जा इस प्रकार दिखाए देगी कि एक बहुत ही सकती शाली बालक की जिसके पास बहुत साई सकती आ गई है और सब कुछ तबाह करने के लिए तैयार है फिर बहुत ही असान्त है जैसे हनुवान जी अपने बच्पन में थे फिर सिर्ष इस उर्जा को डीप अब उर्जा को शांत होने के बाद उर्जा को ऊपर उठाया जाया अब सहस्तरात चक्र में अब सरीर से बाहर आने की सही विधि शुरू होती है इस चक्र में समाधी मैसूस होगी जैसे परमशांती जैसे विशुद्धी चक्र पर परमशांती का अनुभव हुआ था वैसे ही इधर परम शांति का अनुभव हो सकता है कुछ अनुभव ऐसे हैं जैसे कि स्वास बंद हो जाना बाहर की आवाज बहुत ही नियुनुतम हो जाना ब्राइट लाइट दिखाई देना और सभी बिज़ारों का बंद हो जाना इस समय गुरू और अनियाई एक असली काम शुरू करते हैं अगर कुछ भी गलत आपको लगे उस आवाज को सुनकर उसे रस्ची के तरह पकड़ कर बाहर आ सकते हैं और बाहर की जो आवाज है वो बहुत ही नियुनुतम सुनाई देगी उदाहरण के तौर पर जब आप पाने के अंदर होते हैं और बाहर की आवाज जैसे कान को सुनाई देती हैं बस उसी तरह अब इस समय आपके रीड की हज़ी सीधी हो जाएगी और आप सरीर को उसके फ्लो में आगे बढ़ने देते हैं और आप अपना कंट्रोल को समय के लिए सरीर से हटा देते हैं तो अनवव होगा कि मूलाधार से सहस्तरार्ट के बीच में सफेद रंग उर्जा का एक खंबा खड़ा है इसे सनातन धर्म में धर्म इस्तंब कहते हैं जो बहुत ही ठंडा और बहुत ही शांत होता है अब स्टेज पर भी मौका मिलता है बाहर निकलने का और वो पूरा हमारे कंट्रोल में ही होता है अगर हमें और आगे जाना है तो इस उर्जा को थोड़ा से फिजिकल सपोर्ट ये देकर आगे बढ़ाना पड़ता है जैसे गुरू सिस को अंगूठा बेकर सक्तिपात देते हैं उसी तरह सिस अपने दोनों अंगूठों को अपने आग्या चकर पर रखते हैं और उनका सिर दिवाते हैं जिससे उर्जा सोल स्टार चकर में आगे बढ़ सके और एक प्रक्रिया अपने आप होती है हमें बस अपने सरीर को अपने फ्लो में आके बढ़ने देना है और सरीर को एकदम लूज करके रखना है जैसे जिम में बॉड़ी बनाने के लिए सप्लिमेंट होते हैं जैसे डांटर, अलकोहल और डोपा को कंचूम करने के लिए मना करते हैं पर उसे भी पता है जरूरत से ज़्यादा ना दिया जाये तो ये दवा है क्योंकि जरूरत से ज़्यादा हर कोई चीज जहर है बाकि समझदार कोई सारा काफी है देखिए परमातरमा ने इस जगत में क कोई चीज अच्छा और कोई चीज बुरा नहीं बनाया अच्छा और बुरा सभाव या फिर नियत होती है कोई पदार्त या फिर चीजे नहीं अब पुर्जा जब स्टोल इस्टार चकर की तरफ बढ़ेगी तो एक गोल्डन ब्लेक करर का गोला कल्पित होगा अब ध्यान रखने वाली बात ये है कि इस समय हमें खलल पहुचाने वाला नहीं होना चाहिए क्योंकि हम इस समय सरीर के बाहर होते हैं आगे की बात करें तो स्री मदभागवत महापुरार में बताया गया है कि जब रिशी संदीपनी, स्रीकष्ण और बलराम को सिखा रहे थे तब ये है कि सूस्म सरीर से यात्रा करने के लिए इस पंच भूत से बना हुआ सरीर को सुरचित जगह पर रखो अनथा बहुत ही बड़ा अनर्थ हो सकता है सोल स्टार चक्र देखने पर उस पर ध्यान वैसे ही लगाना पड़ता है जैसे सरीर के साथ चक्रों पर लगाया जाता है उस समय का अनवो बहुत अलग प्रकार का होता है जैसे हमारा सरीर मर गया हो और हम बाहर निकल गए हो बाहर की आवाज बहुत ही कम सुनाई देती है ऐसा समझें कि आप समुझें कि गहरी सपाटी के पास पहुँच गए हैं और उपर के सपाटी बहुत ही कम दिखाई दे रही है और सेव्टी के लिए हमारे पास बस रस्ती है जैसे सिश के लिए गुरू का मंत्र जाप, सोल स्टार की ऊपर भी और पांच चक्र होते हैं, इसके बारे में फिर कभी चर्चा करेंगे, भगवान विश्नु और ब्रह्मा को भी अंत नहीं मिला था, क्योंकि अध्यात में क्यात्रा अनंत होती है, अब कुछ देर वहां रहन के बासिश अपने कानों से आवाज को सुनकर धीरे धीरे आवाज को पकड़ लेता है, और धीरे धीरे आँख खोल कर इस बाहरी दुनिया में आ सकता है, या अभ्यास करने के बाद भी कुछ विधी होती है, जैसे मूला धार को स्वस्त रखना और मांकी चक्रों की सफाई, जैसे सिंगिंग पावर, गुरु मंत जाप और चह चक्री मेडिटेशन और कुछ आयरुवेदिक टेल का भी प्रयोग कर सकते हैं, अनथा मानसिक अस्थिरता का अनभव हो सकता है, ध्यान रखें सिद्धी एक बार प्रयोग करने से नहीं मिलेगी, बार बार 45 दिनों तक न मिरंतर अभ्यास करने के बाद गुरु के निर्देश आनुसर कुछ सिद्धी हमें मैसूस हो सकती है, तो इस वीडियो में हमने सीखा कि अर्थिस्टार चक्र और सोलिस्टार चकर को जागरत कैसे करें, और कौन-कौन से सिद्धियां प्राप्त कर सकते हैं, जैसे कि अर्थ करना जैसे सिद्धियां, सोलिस्टार चक्र जागरत करने की विधी बहुत जटिल है, और इसे गुरु के निर्देश के बिना नहीं करने चाहिए, सोलिस्टार से कुछ सिद्धियां मिल सकती हैं, जैसे कि क्लेर वाइन्स, जैसे ऐसी चीज़े देखना जो विजबल ना हो, क्लेर आउडियन्स, ऐसी चीज़े सुनना जो आउडियबल ना हो, क्लेर सेंशियन्स, ऐसी उर्जा और वाइब्रेशन को उनुभो करना जो कुछ थास जगपर होती हैं, केली पैथी, मूँ खोले बिना ही किसी से बात करना, प्रेडे ग्रेनेशन, भविश की घटनाओं को पहले से ही आकलन कर लेना, साइकोगनेसिस, पदार्थ को छुए बिना ही हिलाना और आखरी है मेडियम सिप, जिसका मतलब है हायर डैमेंशन में कनेक्ट होना, अंत में बस यही कहना चाहूंगा, कि मनों से चेतना से बड़ी, इस दुनिया में कोई ताकत नहीं होती, काम करते रहना, और कैसे जीना, वही भूल जाना, वो लोग तुम्हें कभी नहीं बोलेंगे कि जो काम में कर रहा हूं, वो करो, बस हमेशा यही कहेंगे कि कुछ अलग करो, कुछ नया करो, उससे अच्छा है कि आप अपने आपको पहचानो, आपको क्या पसंद है, और देख कर प्रभावित ना हो, खुद को खालो करो, क्योंकि मीरा भाई भी कहती है, प्रेम बिना पावे नहीं, भले हुनर करे हजार, कहे प्रीतम प्रेम बिना न मिले नंद कुमार, जरा अपने अंगूठे और प्रिंदर प्रिंट के ग्राफ को तो देखो, कितनी रिदम मे हैं, बस हमें भी वही रिदम में शट होना है, इसलिए हमें अपने दिल की सुनें, और अपने आपको इतने कष्ट में कभी न डालें कि आपकी चेतना जानवर बन जाए, और आप अध्यात्मिन जगत को अनुभव ही न कर पाएं, प्रेम करो इस जीवन को, समान करो इस उर सके